आपूर्ति धारकों को nagpur जिले में corona संक्रमितों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ऑक्सीजन उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए निर्देशित किया गया था। प्रकोप के दौरान केवल 20% ऑक्सीजन औद्योगिक उपयोग के लिए और 80% चिकित्सा उपचार के लिए आरक्षित होना चाहिए। जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे ने ऐसा कहा। जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे के मार्गदर्शन में हाल ही में एक बैठक आयोजित की गई। इसमें सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल, इंदिरा गांधी सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल के डीन, जिला प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ आपूर्ति धारकों ने भाग लिया। जिले में मेडिकल कॉलेज सहित 32 निजी अस्पतालों को समर्पित कोविड अस्पताल के रूप में घोषित किया गया। इस जगह पर बड़ी संख्या में मरीजों को भर्ती किया जा रहा है, इसलिए ऑक्सीजन की भारी मांग है। इसके लिए एक आपातकालीन बैठक आयोजित की गई थी। संक्रामक रोग निवारण अधिनियम, आपदा प्रबंधन अधिनियम के अनुसार यह उम्मीद की जाती है कि इस अवधि के दौरान जिलों में ऑक्सीजन का उत्पादन अधिकतम होगा। इस ऑक्सीजन का केवल 80% कोविड रोगियों के लिए आरक्षित होना चाहिए, यह भी निर्देशित किया गया था। औद्योगिक उपयोग के लिए आवश्यकता अनुसार 20% ऑक्सीजन की आपूर्ति की जाए। वहीं आपूर्ति को नियंत्रण करने के लिए वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों को नियुक्त किया गया है।